हमारे विभिन ज्ञान वर्धक कारिक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सके हमारा कारिक्रम सबसे पहले नमस्कार दर्शको बहुत-बहुत सवागत है आप सभी का आपके अपने प्रोग्राम जो तरुष्ग्यान में और मैं हूँ आपके साथ मॉनिका ग्रुवर हमेशा के तरा स्टूडियो में आज में मौजूद है हमाएं साथ हमारे बेहत खास महमार जी हाँ नमस्कार तो अक्सर हम बार के अनुसार यानी डेस के अकोरडिंग रखते हैं ग्रहों के अकोरडिंग रखते हैं अगर रखा जाता है तो इसकी विद्धी क्या है ये बताए जी आई दर्शो को बात करते हैं राहू और केतू के वर्त हम किस प्रकार से रखें हमने विगत दिनों में नाना भाती के चीजों का जिगर आपसे किया और वर्त के संख्ला में समस्त प्रकार के वर्तों में जहां हम सोम का वर्त रखते हैं मंगलवार का रखते हैं बुद्वार का रखते हैं अलग-अलग कामनाओं के लिए अलग-अलग वर्त रखे जाते हैं या हमारी जनम पत्रिका में या हमारे हाथ की रिखाओं में हमारे इस प्रकार के ग्रह हो कमजोर ग्रह हो कोई ऐसी इस्तिती हो शत्रू से बादा हो या मानसिक मनसूबे पूरे ना होते हो बहुत सारे चीज़े हैं तो हम नाना भाती के वर्त हमें बताए गए हैं अब हम जिस प्रकार से शनी का वर्त रखते हैं करीब करीब उसी प्रकार से राहू और केतू का वर्त रखा जाता है ये किस दिन रखा जाता है ये मैं आपको समझा देता हूँ आप दोनों ही वर्थ के बारे में मान के चलना अगर हम राहू का वर्थ रख रहे हैं तो हम अठारा वर्थ रखते हैं हम केत्व का वर्थ रख रहे हैं तो भी अठारा वर्थ रखने का विधान है कब से रखे जाते हैं शुकल पक्ष के प्रथम शनिवार से इन वर्थ को प्रारम किया जाता यानि के महिने में दो पक्ष होते हैं करशन और शुकल चांदनी रातों वाले को शुकल पक्ष करते हैं आप जानते ही होंगे तो शुक्ल पक्ष के पृण सनिवारसे राहू या केत्व कि वरथ हम लख सकते हैं और 18 रखे जाते हैं कि हर वर्थ को रखने से पहले कुछ नियम काइदे होते हैं वो भी हमने आपको बताए अब नियम काइदों में सब्से पहले बात तो हमने अक्सर बताते हैं उस दिर बुरुष नहीं किया जाता है क्योंकि वह जूटा होता है मेला होता है इसलिए आप हमारा जो वर्त विशेशांख है कैसे वर्त रखें पूर विधी को भी एक बार यूट्यूब पर आप जरूर सुनिएगा समझभाएगा हम उस दिन सात्विक आहर लें खास्तोर से भोजन में मीठा भोजन लें ये ध्यान रखें और उस दिन पीपल की पूजा जरूर की जाती है जो व्यक्ति राहू या केत्यू का वर्त रखते हैं प्रातकाल पीपल की मूल में मीठा जल काला तिल शक्कर और उसके अंदर दो मिला करके अर्पन किया जाता है शटनी की तरह लेगन शाम के शमय पीपल की जडमें या पीपल के नफ्जीक शर्सु के तेल का दीप जलाया जाता है राहू या केत्यू के निमित आति शुब फलदाई माना जाता आ अठारा वर्त रखने अठारे आपको जलाना होता है आप नीला या काले वस्त्रों का प्रियोग करें, जैसे अगर आप केतु का राहु का रख रहे हैं, तो उस वक्त में आप गोमेज धारन कर सकते हैं, केतु का रख रहे हैं तो आप लहसुनिया जिसको इंगलिस में cat's eye कहते हैं, उसको हम सबसे छोटी उंगली में पहिन सकते ह या फिर इन चक्रों में ना पड़े, सीधा सा आप ब्लेक रंग का दान करें, या नीले रंग का दान करें, या नीला रंग अपने अंग साथ करें, लाइक आप जो घड़ी बानते हैं, उसका जो फीता होता है, वो नीले रंग का या ब्लेक रंग का होना चाहिए, और यग आदी भी इसके बहुत अच्छे से आप करें या करवाएं राहु केतु जब हमारी जनम पत्रिका में यही एक ऐसी दो ग्रह होते जिनकी वज़ा से हमारी जनम पत्रिका में कालसरफ दोश उत्पन होता राहु एक ऐसा ग्रह है चंद्रा के साथ बैठ जाए तो चंद्र ग्रह बैठ जाए तो अश्रुबता प्रदान होती आगर इसके यह विवरीत ग्रह के साथ बैठ ज़ें अपने शट्रु ग्रह के साथ बैठ जाए जैसे चंद्रमा इसके श्त्रु और साथ में सूरी या सके श्त्रु है बुद्ध से फिर भी राहुमित्रत रखता है आप देखो बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जो आपको आपकी जनम पत्रिका से ही मालूमात पड़ती हैं लेकिन फिर भी हम राहु केतु के लिए दान क्या करें वो सुन लीजिएगा अगर हम राहु के लिए प्रोपर्ली दान कर रहे हैं नीला वस्त्र, काला तिल, काला लाड़ी या कोई भी ऐसा काला गरम कपड़ा कंबल आधी हम दान कर सकते हैं या फिर सब कुछ नीला ले नीले से भी बहुत अच्छी बात बनती है कुट्टे की सेवा करना भी एक तरह से राहु को पसंद होता है अच्छा लाब मिलता केतु का दान कर रहे हैं कुल्थी हम कर सकते हैं काले पुष्प हम दान कर सकते हैं वैसे वास्तम में केतु का जो रंग होता है वो तमाखु रंग को होता है हलका हलका कोका कोला टाइप रंग को होता है जैसा टैबो को होता है तमाखु आपने बड़े वाला देखा हो अगर किसी ने उस टाइप का कलर होता है य आठारा शनिवार वर्त रखने आठारा शनिवार जो आपसे थोड़ा बहुत बने आप दीजिएगा अब इससे होता क्या है इनके जब कितने किये जाते हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ राहू का जो बीजात्मक मंत्र होता है वो भी आप सुन लीजेगा और मैं आपको केतु का बीजात्मक मंत्र भी बताऊंगा और इसकी संख्या कितनी होनी चाहिए वो भी मैं आपको अभी एक दो मिनट में नोट करा दूँगा आप अपना कागज पहन तयार रखें लाब क्य कि को बहुत बड़े शत्रू से हानी हो रही हो तो राहुकेतु के वरत्सिलाब मिलता है। कोई राज भै हो कोई राज़ दंड का हो या कोई ऐसी चीज हो कि को भै सताता हो कि मुझे यसर जा ना मिल जाए। जबकि उस प्राने की कोई गलती ना हो कई भार भै आप्ट हो जाता है मन में तो ऐसी इस्तितिर में भी यह वरण रखना बहुत अच्चा होता राहू के बीच में सभी इन पुणकना कुंडली मार करके बैठे हो अर्थाथ आपको कालसरब विशाक्ट कालसरब योक्षयोः में आप चले जा रहे हो ऐसी इस्तेटी में भी हमें राहू के तुकि वर्तरखने बहुत फाइदेबंद होते हैं अब राहू का हम किस मंत्र को जबते हैं आईए मैं आपको बता देता हूं आप लोग नोट डाउन करें ओम भ्रां भ्रीम भ्रॉम सह रहेवे नमा दुबारा सुने ओम भ्रां भ्रीम भ्रॉम सह रहेवे नमा इसकी जब संक्या कितनी होनी चाहिए राहू के मंत्र की टोटल 18 वरतों वर्तो तक अठारा हजार, अपने हिसाब से डिवाइडेशन कर लें, अठारा हजार इसकी जब संख्या होती है, केत्व का सुन लें, ओम, स्राम, स्रीम, स्रॉम, सह केत्वे नमा, दुबारा सुनें, ओम, स्राम, स्रीम, स्रॉम, सह केत्वे नमा, इसकी जब संख्या सतरा हजा होती है या ठारा भी कर लेंगे तो कोई बुरी बात नहीं है और इस बीच दान पुन कुछ भी आप करते रहें निश्चत तोर से आपको इसका फल मिलेगा हाला कि राहू और केतु कोई ग्रह नहीं है यह भी मैं आपको बता दूँ जो पंडात्मक रूप में ग्रहों की इस् नहीं होते हैं हमारे रिश्यों ने सास्तुर में जो वर्णन किया है वो मात्र साथ ग्रहों का किया है और जिनका खगोलिय पंडात्मक उधारण भी हमें मिलता है लेकिन राहू के तुझो हैं वो केबल चाया ग्रह माने जाते हैं आपने किस्ता सुना ही होगा जिस समय कलस की कुछ भूंदे इनके पूमें पहुंच गई थी उस बात उस समय मैं बहुत शोटली बता रहा हूं विश्णुजी को जब पता लगा तो उन्होंने अपने चक्र से इनकी गर्दन को उड़ाया लेकिन अब वो अमरत पहुंच चुका था इसलिए मरे नहीं है ना इसल सब्सक्राइन की शि Open वर्णा को चैनल से आपको एक रहो विशेशंग आपको पसंद आया ओको तो किस तरह से आपको रहु और के टो कि लिरत रखना क्या विधी है वह मुझसे आपको क्या लाब हो सकते हैं ये आपने जाना इसी प्रकार से और महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त करने के लिए आप हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें और दर्शुकों ये तो हुई राहू केतू की बात अगर आप ग्रहों के बारे में भी जानना चाहते हैं और ये जाना चाहते हैं कि किस तरह से ग्रहों का सही बैलन्स बनाकर अपने जीवन को सवारा जा सकता है तो इसके लिए आप संस्थान से अपनी शुद्वैदिक जनपत्र का ज़रूर प्राप्त करें बाकि शर्मजू से मुलाका नहीं कर पारे किसी रीजन से तो ऐसे में आप कॉल अपॉंडमेंट ले लिए संस्थान में कॉंटाट करने का समय रहेगा सुबादस बजू से देकर श्वाम के छे बज़े के बीच में चलने की दीजो इजाज़त नमस्कार एक टाइम भोजन करके भी हमारे परिवार को रखा है मैंने फिर दो सार से इनके टीवी के माध्यम से मैं इनके किमरे संसर्ग में आया और आने के बाद इनकी छोटे छोटे नुक से वो में अपनाता चला गया और आज मेरा परिवार इतना सुखी है कि मैं आपको कहा नहीं सकता हूं कि और आगर इनकी दया रहेगी हमारे उपर तुम मैं इनको बार बार परणाम करते हमारे विभिन ज्यान बर्धक कारिक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सके हमारा कारिक्रम सबसे पहले और आई करना ना भूलें